अपना हाइएस्ट एवर यू एवर एवर हाइएस्ट रेवन्यू रेजिस्टर किया है इनके जी भर करके गंबीर आरों के बावजुद भी वहां के कामदारों को वहां के करमचारियों को उकसाने की भरपुर कोसिस के बावजुद भी आज है एच एल देश की आन बान शान बनके उठरा हूँ आदरियत बेची जिसका आप बुरा चाहते हैं वो कैसे आगे बढ़ता है मैं तीसरा उदान देता हूँ आप जानते हैं एल आईसी के लिए क्या का कहा गया था एल आईसी पर बाद हो गई गरीबों के पैसे डूब रहें गरीब कहा जाएगा बेचाने ने बड़ी महनत से एल आईसी में पैसा डाला है जितने उनकी कलपना शक्ती थी जितने उनके दर्वारियों ने कागट हो रही है कि शेर मार्केट में रुचि रुचि रखने वाले को भी ये गरु मंत्र है कि जो सरकारी कंपनियों के लोग गाली देना आप उसमें दाव लगा दीजिये था अज़ा रहा है कि अधानिय देखिए यह लोग कि देश की जिन संस्थाओं की मृत्ति की गोषणा करते हैं उन संस्थाओं का भाग्य चमक जाता है और मुझे विश्वास है कि यह जैसे देश को कोस्ते हैं लोकतंतर को कोस्ते हैं मेरा पक्का विश्वास है देश भी मजबुत होने वाला है लोकतंतर भी मजबुत वाला है और हम तो होने ही वाले है आदेनि धेज जी ये वो लोग हैं जीनें देश के समर्त पर विश्वात नहीं हैं इन लोगों कोा देश के परिश्रम पर विस्वात नहीं है देश के पराक्रम पर विस्वात नहीं है कुछ दिन पहले मैंने कहा था कि हमारी सरकार के अगले टम में तीसरी इटम में भारत दुनिया की तीसरी टॉप अर्थ वबस्ता बने का अधनिया देख जी आधनिया देख जी अब देश के भविश्य पर थोड़ा सा भी भरोसा होता जब हम यह क्लेम करते हैं कि हम आने वाले पांच साल में तीसरे टम में हम देश की एकोनोमी को तीसरे पर लाएंगे तो जिम्मेवार विपक्ष क्या करता वो सवाल पूशता सवाल कूशता अच्छा पर बताओ दोधूरा जी बताओ कैसे करने वाले अच्छा मोदी जी पताओ कैसे करने वाले हैं करोण मैं बताओं ऐसा करते अब ये भी मुझे सिखाना पड़ रहा है लेकिन या या वो कुछ सुजाव दे सकते थे ये कुछ सुजाव दे सकते थे या फिर कहते हम चुनाओं में जन्ता के बीच जा करके बताएंगे कि ये तीसरे की बात करते हैं हम तो एक नंबर पर लेकर आएंगे और ऐसे ऐसे लेकर तो करते हैं लेकिन हमारे विपश्की तरासदी ये है और उनके राजनितिक विमर्स पर गौर कीजिए कॉंग्रेस के लोग क्या कह रहे है अब देखिए कितना कलpना दारीत रह है इतने सालों तक सत्ता में रहने के बाद भी क्या अनुभवता हीन बाते सुनने को मिल रही हैं जी क्या कहते ये ये कहते है इसकी लक्स कुछ का नोगी जरू ले, आसा ही होने वाला है